बांगला देश में सरकारी नोकरियों में अरक्षन के खिलाफ हप्ते भर से जारी विरोध प्रदशन अब उगर हो गया है इस बीच विदेश मंत्राले के प्रवक्ता रंधिर जैस्वाल ने कहा है कि हम बांगला देश में रहे रहे भारतिये लोगों को हाई कमिशन के संपर्क में रहने और जरूरी मदद देने के लिए ट्रेवल एडवाईजरी जारी कर चुके हैं प्रवक्ता ने बताया कि विरोध प्रदशन के बीच बांगला देश में भारत के लगपक साड़े आठ हजार स्टूडेंट्स और पंद्रा हजार भारती नागरिक रहते हैं विदेश मंतरी खुद इस्तिती की निगरानी कर रहे हैं बांगला देश में हमारी हाई कमिशन इस्तिती पर लगातार अपडेट भी जारी कर रहा है बांगला देश में रहने वाले सभी भारती नागरिकों से संपर्क में रहने का अनुरोत कर रहे हैं हम अपने नागरिकों को हर संभव मदद देने के लिए प्रतिबद है फिलाल हमारे सभी नागरिक सुरक्षे थे बंगलादेश में जारी हिंसा के बाद वहां से भारती लोगों का पलायन शुरू हो गया है इस पर जम्मु कश्मीर की पूर्व मुख्य मंद्री महबूबा मुफ्ती ने विदेश मंतरी एश जैशंकर से बांगलादेश में फसे कश्मीरी चात्रों की सुरक्षान सुनिश्चित करने की अपिल की है महबुबा मुफ्तीन ने एक सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा कि बांगला देश में विरोध प्रदशन के चलते राजनितिक उथल पुथल बढ़ गई है उन्होंने विदेश मंतरी से ततकाल मामले में हस्तशेप की मांग करते हुए कहा कि पडोसी देश में इंटरनेट बंध होने से स्टूडेंट के पेरेंट्स की चिंता बढ़ गई है विदेश मंतराले ने शुकरवार को कहा कि भारत सरकार हालत पर लगाता नजर बनाए हुए है बांगला देश में फसे भारती नागरिक धाका में भारती हाई कमीशन के निर्देशों का पालन करे नागरीकों की साहिता के लिए हाई कमीशन ने हेल्प लाइन नमबर भी जारी किये हैं प्रदर्शनों को देखते वे भारत में बांगलादेश हाई कमीशन की जुरक्षा बड़ा दी गई है इसी के साथ बने रहे ही राज़्टमा टीवी के साथ दाने बाद जुरकों के SME लगए हाई करें लाई ठाने लाई टीवाए किये हाई झाल झाल